अगर किसी का अपमान हो रहा है तो वो रावण का अपमान हो रहा है जो मैं जानबूझ कर कर रहा हूं।
Come on, this is totally absurd, totally disgusting and dumb. और मैं इसलिए अगले सेगमेंट में मनोज की मूर्खतापूर्ण बातों का पर्दाफाश करने वाला हूं।
पावन चरित्रों को बहुत संभाल के बोला जाए, बहुत संभाल के अनुकरण किया जाए, नहीं तो देख लेना परिणाम में पतन हो जाएगा, नाश शब्द तुम्हारे जीवन में जुड़ जाएगा। ये उपहास का विषय नहीं है भगवान श्री राम कृष्ण का पावन चरित्र, ये मनोरंजन का विषय नहीं है कि तुम जैसा चाहो वैसा बोल लो।
ये जो कृति सेनन की इंस्टाग्राम प्रोफाइल पे भी जो पोस्ट आप करवा रहे हो, ये, ये अगर एक जगह हो भी रहा है तो वो एक सैंपल क्या पूरी पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करता है? इनका जो commercial propaganda है वो मैंने अपनी पुरानी वीडियो में पूरा ध्वस्त कर दिया है, पर इस वीडियो में मैं manoj muntashir जो मूर्खता वाली बातें कर रहा है, अपनी अब्सर्ड जस्टिफिकेशन दे रहा है, अपनी गलतियों को मान नहीं रहा है, एरोगेंस उसके सर चढ़ के बोल रहा है। यही तो है रावण के सर, ये एरोगेंस, ये गुस्सा, ये ओवर कॉन्फिडेंस, यही तो थे रावण के दस सर। पर इन लोगों को ये चीज समझ नहीं आई। इस वीडियो में आप मेरा रिबटल, मेरा रिप्लाई देखेंगे manoj muntashir की मूर्खतापूर्ण बातों पर। गलतियां ही नहीं है, बहुत सारी गलतियां हैं, पर उससे भी बढ़ के जो सफेद झूठ बोला जा रहा है उसका जवाब तो देना ही पड़ेगा, क्योंकि मेरी ऑडियंस को ये बेवकूफ बनाए मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता, क्योंकि ये है peepoye और अब कुछ नहीं छुपेगा। और यहां बेखौफ बातें होती हैं, बेखौफ ओपिनियन होती है, तो वही आपको मिलेगी। वीडियो अंत तक देखना। ब्रह्मा जी ने वरदान रावण को यह दिया था, तुम्हारा वध नहीं हो सकता धरती पे, आकाश पे, तुम्हारा वध नहीं हो सकता दिन में रात में। ये तो हिरण्यकश्यप को दिया था, आपने इस वरदान को ही चेंज कर दिया। क्या श्री राम के सामने रावण माता सीता को हर ले, ये हो सकता था? पर यह दिखाया है इस मूवी में। पुष्पक विमान जो विश्वकर्मा ने बनाया था, जिसका उदाहरण हम लोग अपनी संस्कृति में देते रहे हैं, हम अपनी हिस्ट्री में देते रहे हैं कि देखिए क्या टेक्नोलॉजी होती थी, उसको आपने चमगादड़ के रूप में डाल दिया। उसको चमगादड़ को मीट खिला रहा है रावण। रावण जो एक विद्वान था, पर उसके घमंड की वजह से उसको राक्षस बोला गया। उसको आपने ड्रैकुला बता दिया कि भाई वो निकलता था तो चमगादड़ निकलते थे साथ में, वो चमगादड़ भेजता था लड़ने के लिए। और श्री राम को आपने इसमें चमगादड़ों से लड़ते हुए दिखाया। एंट्री भी वहीं, एंड भी वहीं। लंका सोने की नहीं कोयले की। संजीवनी की जानकारी विभीषण की पत्नी दे रही है, ना कि जामवंत सुषेण वैद्य जो लंका में था उसके बारे में बता रहे हैं। श्री हनुमान में वेग था, एक छलांग में सौ योजन पार कर सकते थे, पर बीच में कई बार रोका गया उनको, कई बार समुद्र की ताकतों से उनका सामना हुआ। और वो लंका में जब घूमे, उन्होंने ढूंढा, उनमें कोई संजय वाली आंखें नहीं थी महाभारत की, जो उनको सीधा अशोक वाटिका में पता चल गया सीता माता है। उन्होंने बहुत सारी निगरानी करी, कई लोगों को देखा, उनके कल्चर को देखा, वो सब कुछ आप मिस कर गए। मेघनाथ के बदन पे टैटू, रावण लेदर के कपड़े पहन रहा है, खिलजी जैसा बना हुआ है, दाढ़ी उसकी मुगल एम्परर जैसी है। आपने यहां सिंपल ये किया, आपने हिंदू वर्सेस मुसलमान यहां करने की कोशिश करी, हिंदू sentiments को भुनाने की कोशिश करी, ये सोचा कि हिंदू तो पागल है, हिंदू को जहां मुसलमान के अगेंस्ट हिंदू को खड़ा कर दो वहां हिंदुस्तानी आपको तालियां बजा के आपका स्वागत करेंगे। पर ऐसा नहीं है, हिंदू इतना बेवकूफ नहीं है। हिंदू मुसलमान भाइयों से नफरत नहीं, अपने ग्रंथों से, अपनी संस्कृति से प्यार बहुत करता है, ना कि वो मुस्लिम को नफरत करता है। और आप रावण को भी और मुस्लिम की वेशभूषा दे देंगे, ये कतई एक सच्चे हिंदू को स्वीकार नहीं है। ग्रंथ है, उनको तोड़ना मरोड़ना आपको उसकी इजाजत नहीं होनी चाहिए। जो उनकी बाउंड्रीज है, जो उसका मूल है, उसको आप चेंज करो, ये गलत है।
भला कोई अपनी नींव हिलाता है क्या? कोई अपनी जड़ें बदलता है क्या? हमारी इन धार्मिक सांस्कृतिक मान्यताओं और परंपराओं को किसी भी तरह का कोई नयापन देने की आवश्यकता नहीं है। देखिए, मेरा प्रयास और कर्म तो यही है कि मैं इस जनरेशन को और अगली पीढ़ी को भी वही सिखाऊं, वही बताऊं, वही दिखाऊं जो वास्तव में सत्य है, शाश्वत है और सनातन है। आखिर किसने अधिकार दे दिया कि कोई हमारी धार्मिक आस्था से छेड़छाड़ करे या हमारी भावनाओं को ठेस पहुंचाए? कुछ फिल्म मेकर्स, कुछ राइटर्स, कुछ पेंटर्स, कुछ एक्टर्स, कुछ एडवर्टाइजर्स को इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि वो क्रिएटिव लिबर्टी के नाम पर धर्म का मजाक न बनाएं और न ही किसी की मान्यता या परंपरा को तोड़ मरोड़ कर प्रस्तुत करें।
तो ये तो साफ है कि इस मूवी में बहुत सारी गलतियां हैं, पर सबसे ज्यादा घटिया स्तर की चीज ये हो रही है कि ये लोग डिफेंड कर रहे हैं अपनी गलती को मूर्खतापूर्ण भाषण देकर। जो बेचारे लोग इस चीज को इग्नोर भी करना चाहते हैं उनको भी इग्नोर नहीं करने दे रहे। मेरे जैसे लोगों को बार बार वीडियो बनाने पे आप उत्साहित कर रहे हो क्योंकि आप लोगों की भावना को आहत कर रहे हो। मेरे पास इतने मेल्स आ रहे हैं, इतने डीएम्स आ रहे हैं कि भाई ये देखिए, ये इंटरव्यू, ये देखिए, ये इसने क्या बोला। और मैं इसलिए अगले सेगमेंट में मनोज की मूर्खतापूर्ण बातों का पर्दाफाश करने वाला हूं, उसकी बातों को एक रिबटल देने वाला हूं, रिस्पॉन्स देने वाला हूं और उनकी बातों की लॉजिकल fallacies के बारे में बताने वाला हूं जो बहुत महत्वपूर्ण है। मैं चाहता हूं आप इन सारी बातों को social media पर फैलाएं, बहुत जरूरी है। आगे ये वीडियो देखते रहें। Om Raut और manoj muntashir बार बार जब सपोर्ट लेना था, जब हिंदू से सपोर्ट लेना था, जब धर्म की आड़ में अपनी फिल्म को प्रमोट करना था, मार्केट करना था, तो बार बार बोल रहे थे ramayan जैसी है ramayan और उसमें कोई भी चेंज नहीं है।
हम ओरिजिनल ramayan से हटे हैं क्या? हमने उसको मॉडर्नाइज करने का कोई प्रयास किया है क्या? हमने कोई अलग टेक लिया है? तो इसका सीधा जवाब यह है देवांग जी, बिल्कुल नहीं। जो ramayan लोगों ने सुनी है, पढ़ी है, देखी है, एग्जैक्टली वही ramayan है, कुछ भी अलग नहीं।
बिल्कुल नहीं।
और अब जब आपको फीडबैक मिल रहा है, जब आपको हेट मिल रही है, जब लोग उंगलियां उठा रहे हैं आप पे, जब इसको बॉयकॉट कर रहे हैं, तब आप कह रहे हो कि ramayan है ही नहीं, ये इंस्पायर्ड मूवी है, तो adipurush है।
फिल्म, फिल्म का नाम क्या है? जैसा कि आपने अभी कहा श्वेता जी, फिल्म का नाम है adipurush। जब हम adipurush बना रहे हैं तो पहली बात तो दो तीन चीजें मैं एकदम स्पष्ट कर दूं, मैंने पहले भी कही है और अभी स्पष्ट कर देता हूं। हमने ramayan नहीं बनाई है, हम ramayan से प्रेरित हैं। हमने ramayan नहीं बनाई है।
वाह, पल में गिरगिट जैसे रंग बदलती है वैसे रंग बदल दिया आपने। तो आप ये बोलेंगे हनुमान जी तो मस्खरे थे,
बजरंग बली जिनके अंदर पर्वत जैसा बल है, बजरंग बली जिनके अंदर सैकड़ों अश्वों का वेग है, वही बजरंग बली बालक समान भी है। वो मुस्कुराते हैं, वो हंसते हैं, उनकी भाषा चरित्र के हिसाब से ही होगी।
पर मस्खरा होने का मतलब ये थोड़ी होता है कि आप टपोरी लैंग्वेज बुलवाओगे उस श्री हनुमान श्री बजरंग बली से, जो कि एक वैदिक स्कॉलर भी थे, एक विद्वान भी थे।
अ, बजरंग बली ने जो मेघनाथ से बोला कि भाई, अ, तेल तेरे बाप का, अ, आग तेरे बाप की, कपड़ा तेरे बाप का, जलेगी भी तेरे बाप की, ये तो रावण के लिए बोल रहा है।
बात बोलूं, जब उन्होंने छलांग मारी थी तब तक जामवंत जी उनको बता चुके थे उनकी पावर्स के बारे में, और ये चीज योगो सागर ने अच्छे ढंग से दिखाई है, ये चीज रामानंद सागर ने अच्छे ढंग से दिखाई है। और जब उन्होंने छलांग मारी और वापस आए, तब अगर वो ये बोले कि हमने बोल दिया है कि हमारी बहनों को छेड़ोगे तो हम लंका लगा देंगे, तेल तेरे बाप का जलेगी तेरी बाप की, ऐसी भाषा एक वैदिक स्कॉलर यूज करेगा, और वो तब यूज करेगा जब वो तट पे श्री राम वहां खड़े हों और कोई उससे पूछे कि भाई क्या हुआ, तो जो मर्यादा पुरुषोत्तम राम के भक्त होंगे, जो मर्यादा पुरुषोत्तम की इज्जत करते होंगे, वो क्या इस लैंग्वेज में उनके सामने बात करेंगे? ये आपके लॉजिक है ना, उसमें बड़े सारे छेद हैं और आगे होने वाले हैं, देखते रहिए।
Ramayan is so large that it is impossible for anybody A to understand. If they say that they understand Ramayana, they are fools or they are lying, one of the two. Mm-hmm. Number two, whatever Ramayana that we've seen before on television, uh, something that I've grown up watching, is a much larger format. What is Adipurush? I've, we are not calling it Ramayana. We are calling it Adipurush because it is one section within the Ramayana.
Yes.
It is the Yuddhakand which we are trying to show. And again, I will say that it is only a small portion within the Yuddhakand.
एक पार्ट को भी अच्छे ढंग से नहीं दिखा पाएगा क्योंकि आपका फोकस पैसे कमाने में था। योगो सागर ने दस साल लगाया, रामानंद सागर ने अपनी पूरी जिंदगी लगा दी रामायण को बनाने में, और यही तरीका था इस तरह की कहानी को बताने का। ये नहीं कि कुछ भी निकाल के बना दो और उसमें कुछ भी लगा दो बस अपनी फिल्म को बेचने के लिए, उसमें मास अपील पैदा करने के लिए, उसमें हिंदू वर्सेस मुस्लिम करने के लिए। आप ये कहते हैं कि ये हमारी जनरेशन के लिए है, कम ऑन।
हम कोशिश कर रहे हैं कि एक ऐसी फिल्म बनाई जाए जो सनातन के बारे में कुछ बात करे और बच्चों तक पहुंचे, पेनिट्रेट करे, उन तक पहुंचे।
अगर ऐसा है तो ये और डेंजरस है और रिस्की है, क्योंकि अगर हमारी जनरेशन को ऐसा दिखाओगे तो हमारी जनरेशन क्या सीखेगी? एक तो हमारी संस्कृति, हमारे रीजन में हर किसी के पेरेंट्स रामायण को जरूर बताते हैं। उसकी एक एक स्टोरी, एक एक श्लोक में एक मॉरल छुपा है, एक सीख छुपी है जो हर पेरेंट बताता है, और किसी को नहीं भी मिली ये सीख तो क्या आप सीख देंगे कि श्री हनुमान, श्री बजरंग बली ऐसी भाषा यूज करते थे? पहले आप बोलते हो कि रामायण है, फिर आप बोलते हो रामायण नहीं है। आप कर क्या रहे हो? अपनी बातों की माजाल में फंसते जा रहे हो।
अगर हमें शुद्धता पे जाना था, अगर हमें प्योरिटी ऑफ लैंग्वेज पे जाना था, तो फिर मैं अपनी गलती मानता हूं, मुझे संस्कृत में लिखनी थी रामायण, और फिर तो मैं लिखता ही नहीं क्योंकि मुझे संस्कृत आती नहीं लिखनी।
आपको कौन संस्कृत में बात करने को कह रहा है मनोज? हिंदी में रामानंद सागर ने पूरी रामायण दिखाई, युगो सागर ने तो अपने पहले वर्जन में सबटाइटल्स के थ्रू ही सब कुछ समझा दिया था। आपको संस्कृत बोलने में कोई नहीं बोल रहा, डिस्ट्रैक्शन फैलेसी मत यूज करिए। यहां टपोरी लैंग्वेज पे प्रॉब्लम है। आप कहते हो कि रावण के लिए हमें प्यार उमड़ रहा है,
आग तेरे बाप की, कपड़ा तेरे बाप का, जलेगी भी तेरे बाप की, ये तो रावण के लिए बोल रहा है। रावण के लिए हमारे मन में कुछ अत्यधिक स्नेह नहीं जाग उठा है, अचानक मैं देख रहा हूं। अगर किसी का अपमान हो रहा है तो वो रावण का अपमान हो रहा है जो मैं जानबूझ कर कर रहा हूं। रावण के लिए हमारे मन में कुछ अत्यधिक स्नेह नहीं जाग उठा है, अचानक मैं देख रहा हूं।
come on, this is totally absurd, totally disgusting and dumb. Ravan की तरफ प्यार नहीं उमड़ रहा, टपोरी लैंग्वेज आप हमारे भगवान से बुला रहे हो और फिर कहते हो अपने डिफेंस पे फिर से कि वो तो भक्त हैं, भगवान नहीं है। भक्त हैं वो श्री राम के, आपके नहीं है।
बजरंगबली भगवान नहीं है, भक्त हैं। हमने उनको भगवान बनाया बाद में क्योंकि उनकी भक्ति में वो पावर था।
हमारे लिए और आपके लिए वो भगवान ही हैं।
आप आजकल के जमाने में उनकी लैंग्वेज टपोरी दिखा रहे हो, तो भक्त हैं तो वो टपोरी लैंग्वेज यूज करेंगे, ये कैसा लॉजिक है मनोज? और अगर भक्त हैं तो श्री राम की सीट क्यों नहीं हनुमान जी की? क्योंकि आपको पता था कि आपने गलती करी है और आप घेर लिए जाओगे, इसलिए हनुमान जी की सीट दे दी। और हनुमान जी की सीट दी तो फिर वो भक्त है, वो तो श्री राम नहीं है, श्री राम की सीट क्यों नहीं दी? क्योंकि वो है भगवान। तो, तो आप अपने ही बातों में महाजाल में फंस चुके हो, क्योंकि adipurush का ये propaganda सामने आ चुका है। और इस मूवी को मुझे लगता है या तो बैन होना चाहिए या आपको अपोलोजाइज करना चाहिए। So apologise Manoj, apologise Om Raut और बैन adipurush मूवी।
मैं जनता के बीच में देख रहा हूं, वो इन्हीं डायलॉग्स पे जिनका आपने जिक्र किया, इस पे वो हंस रहे हैं, इस पे वो तालियां बजा रहे हैं, इस पे वो खुश हो रहे हैं।
हाँ, हंस रहे हैं, वो तुम पे हंस रहे हैं, और जो तालियां बजा रहे हैं वो पीआर स्टंट है, वो सबको पता है। ये जो कृति सेनन की इंस्टाग्राम प्रोफाइल पे भी जो पोस्ट आप करवा रहे हो, ये, ये अगर एक जगह हो भी रहा है तो वो एक सैंपल क्या पूरी पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करता है? वहां जो लोग बैठे हैं क्या वो सब लोगों को रिप्रेजेंट करते हैं, सब लोगों की फीलिंग्स को रिप्रेजेंट करते हैं? <laughs> तो इस तरह के सैंपल्स पे आप, आप ऑडियंस की फीडबैक को नलीफाई नहीं, नॉर्मलाइज नहीं कर सकते।
कितनी बार इस देश में ऐसी कोशिश होगी कि कोई फिल्म बने जो इतने बड़े स्केल पे, इतनी बड़ी माउंटिंग पे पहुंचाई जाए सनातन की कथा। ये होगा नहीं रोज, ये एक बार हुआ है।
बी हम्बल। Ramayan नहीं बनाई ना, adipurush बनाई है। अगर Ramayan बनाई होती तो इतना पढ़ चुके होते, इतना समझ चुके होते कि मर्यादा क्या होती है, मर्यादा को लांघते नहीं। रावण को हर्ट कर रहे हो, कौन होते हो तुम हर्ट करने वाले?
ऐसे व्यक्ति के लिए मैं बड़े सम्मान से बात करूं कि तेरे बाप की ना बोलूं क्योंकि रावण हर्ट हो जाएगा, तो रावण को हर्ट करना चाहता हूं मैं, अभी भी हर्ट करना चाहता हूं मैं रावण को।
तुम नहीं हर्ट कर रहे, तुम श्री राम और श्री हनुमान को यूज करके हर्ट कर रहे हो। तुम्हें कौन ये राइट देता है कि किसी भगवान जिसमें लोगों की आस्था जुड़ी है उनको यूज करे किसी को हर्ट करो? करो ना अपने बलबूते पे, करो ना हर्ट, बोलो जो भी बोलना है, पर उसमें Ramayan की कहानी को यूज क्यों कर रहे हो? भगवान श्री राम को और बजरंग बली को क्यों यूज कर रहे हो? और क्या सोच रहे हो, उनको सीट दोगे और वो आगे, अ, तालियां बजाएंगे, खुश होंगे? आज भी जीवित हैं हनुमान क्योंकि वो भक्त हैं श्री राम के, पर तुम्हारे लिए हैं भगवान जो आज भी कई लोगों को प्रबल साहस देते हैं कठिनाइयों का सामना करने के लिए। उनसे टपोरी लैंग्वेज यूज करके तुम उस सारी आस्था, उस सारे साहस को कहीं ना कहीं नॉर्मलाइज कर रहे हो। उनमें जो आस्था है लोगों की उसको नॉर्मलाइज कर रहे हो, उनको जो मानते हैं जिस चीज़ के लिए, उनकी विद्वता के लिए, उनके बल के लिए, उस सबको नॉर्मलाइज कर रहे हो, उनको एक टपोरी बता के।
थोड़ा सा अगर मैं और ज्यादा क्रूड होके बोलूं तो हो सकता है थोड़ी सी धमक हो, थोड़ी सी गुंडागर्दी हो, लेकिन असभ्यता नहीं है। और जिसके लिए बोला जा रहा है उसके लिए तो असभ्यता भी बनती है।
पूरी कहानी को, सारे पात्रों को आजकल के गली में चलने वाले गुंडों से कंपेयर कर रहे हो। उनको लेदर पहना दिया, अजगरों से उनकी मालिश करवा दी, थॉर की तरह ग्लास पहना के अपने हथौड़े को वेल्ड करवा दिया। शर्म करो, ना रावण का मुकुट, ना श्री राम के फेस पे करुणा, ना उनका वो रूप जिसकी एक झलक के लिए लोग तरसते हैं, वो सब कुछ तुमने मिट्टी में मिला डाला क्योंकि आपने पहले मार्केट किया, प्रमोट किया इसको Ramayan बता के। प्रॉब्लम आया, अगर आप ऐसा नहीं करते तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती, पर पहले उसको प्रमोट किया Ramayan बता के, फिर बोला कि adipurush है। और adipurush है, इंस्पायर्ड स्टोरी है तो Ramayan की ही, ये कोई साउथ की रीमेक थोड़ी है। रीमेक को भी लोग नहीं तोड़ते मरोड़ते, डायलॉग्स भी सेम होते हैं, हर चीज सेम होती है। यहाँ तो तुमने इतने बड़े ग्रंथ, इतनी बड़ी कहानी, महाकाव्य की धज्जियां उड़ा दी यार।
प्रभु के पावन चरित्रों को बहुत संभाल के बोला जाए, बहुत संभाल के अनुकरण किया जाए, नहीं तो देख लेना परिणाम में पतन हो जाएगा, नाश शब्द तुम्हारे जीवन में जुड़ जाएगा। ये उपहास का विषय नहीं है भगवान श्री राम कृष्ण का पावन चरित्र, ये मनोरंजन का विषय नहीं है कि तुम जैसा चाहो वैसा बोल लो, नहीं, ऐसा नहीं है, ये नहीं है। ये धन कमाने का विषय नहीं है, ये परम धन कमाने का विषय है, परमानंद प्राप्ति का विषय है। हम इन्हीं लीला चरित्रों को गा करके, सुन करके तुम्हारे सामने दहाड़ते हैं। हमारे प्रभु के पावन चरित्रों को यदि आप मनोरंजन बनाओगे, यदि उनका उपहास करवाओगे, जो मर्यादा रहित चेष्टा करोगे, तो कोई भी हो दंड भोगना पड़ेगा, ये अपराध है। आज हम सत्संग को, भगवत लीला अनुकरण को मनोरंजन बना रहे हैं। बस रीझना चाहिए, सामने वाला रीझना चाहिए, बस। वो हम कुछ बोले, कुछ बोले, वो रीझे। तस्मात् शास्त्रम प्रमाणम ते कार्याकार्यो व्यवस्थितौ, जो शास्त्र सम्मत अनुकरण वही केवल उतना जितना समाज में पच जाए, भाव पुष्ट हो जाए, शास्त्र सम्मत भगवत लीला अनुकरण दर्शन किया जाए, शास्त्र सम्मत आचरणों के द्वारा भगवान की प्राप्ति होती है। मनमानी लीला अनुकरण या मनमानी बोलना या मनमानी आचरण करना, ये केवल नरक प्राप्ति का हेतु हो सकता है, भगवत प्राप्ति का हेतु नहीं हो सकता। जैसा मन आए वैसा संत का नाटक बना दो, जैसा मन आए वैसा भगवंत का नाटक बना दो, केवल मनोरंजन करना चाहिए बस। आप चाहे बोले चाहे लीला अनुकरण करे, तस्मात् शास्त्र एक भी शब्द शास्त्र प्रतिकूल बोला तो ये मत समझना कि शास्त्र खिलवाड़ है या भगवान के चरित्र ऐसे ही गा दिए गए हैं।
बहुत लोग रो रहे हैं, शायद आपको नहीं पता। जब Ramayan आती है तब रोते हैं एक अलग भाव से, जब adipurush देखी तो रो रहे हैं एक अलग भाव से। ये गलत है, माफी मांग लो। मैं नहीं कहूंगा कि बैन adipurush, मैं ये कहूंगा अपोलोजाइज मनोज, समय अभी भी है, अपोलोजाइज करो, अपनी गलती मानो और आगे बढ़ो। फेक इमेज सामने आ चुकी, घटिया तर्क का पर्दाफाश हो चुका, बेखौफ ओपिनियन सामने आ चुकी, मास्क उतर गया और उतरेगा ही। ये वीडियो हर जगह फैलाना, हर जगह शेयर करना। मंगल भवन मंगल भवन अमंगल।
मन मंदिर के दर्पण
आप देख रहे हैं peepoye, मैं हूं आकाश, और अब कुछ नहीं छुपेगा।